सो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। बहुत सारे बच्चे लगातार परेशान थे कि आखिर यहाँ पे IRB जीडी की भर्ती कब आएगी। आईआरबी का फुल फॉर्म होता है इंडियन रिजर्व बटालियन। अगर आप भी IRB जीडी की भर्ती का इंतजार कर रहे थे तो इसी बीच आप सबके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी यहाँ पे आ चुकी है कि यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के अंदर यह भी कन्फ्यूजन है कि क्या IRB जीडी के लिए ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। इसकी जानकारी भी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए रहने वाला है। सबसे पहले मैं आप सभी को यहां पे बता देना चाहता हूं कि इसका ऑनलाइन अप्लाई यहां पे स्टार्ट हो चुका है, जो कि 23 सितंबर 2024 से, और इसका ऑनलाइन अप्लाई की जो लास्ट डेट है वो है 13 अक्टूबर 2024, मतलब 13 अक्टूबर 2024 से आप सभी इसके लिए आवेदन करेंगे। और उसके बाद बात करें यहाँ पे एडिटिंग करेक्शन वगैरह का, यहाँ पे सोलह दस दो हज़ार चौबीस से लेकर अठारह दस दो हज़ार चौबीस तक इसकी डेट यहाँ पे बता दी गई है। ऊपर चलते हैं और भी जानकारी देता हूँ। यहाँ पे आपको बता दें कि आईआरबी की तरफ से पहले यहाँ पे प्रपोजल निकल के आया हुआ था, जिसमें बताया गया था कि आप सभी की आईआरबी की जो भर्ती है वो सत्रह हजार वैकेंसी एक साथ यहाँ पर आने वाली है। लेकिन यहाँ पे प्रपोजल जो है वो यहाँ पे भेजा गया था आगे के लिए, लेकिन इस प्रपोजल को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया। और इसमें जो सत्तर हज़ार वैकेंसी जो यहाँ पे बताई गई है, ये सत्तर हज़ार वैकेंसी किसकी है? ये सत्तर हज़ार वैकेंसी कुछ स्टेट ऐसे होते हैं, पूरे भारत की मैं बात कर रहा हूँ, ये पूरे भारत में कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहाँ पे आईआरबी की भर्ती होती है, ठीक है। क्योंकि आईआरबी की भर्ती को लेकर यहाँ पे एक बात कही जा रही थी कि इनकी भर्ती को लेकर यहाँ पे एक साथ जितने भी स्टेट में आईआरबी की भर्ती होती है उन सभी स्टेट को मिलाकर एक साथ आईआरबी की भर्ती निकाली जाए, ऐसी सारी बातें कही जा रही थी और इसका प्रपोजल भी आगे बढ़ाया गया था। लेकिन इसको यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया और दोबारा से ये बताया गया कि नहीं, आईआरबी की भर्ती जो है वो यहाँ पे स्टेट वाइज ही होगी और स्टेट वाइज ही यहाँ पे भर्ती करवाई जाएगी। हर एक स्टेट की सरकार आईआरबी की भर्ती अपनी करेगी। और जब अपनी अपनी भर्ती यहाँ पे करनी है तो इस बार तेरह सौ साठ पदों पर आईआरबी की भर्ती ओडिशा की तरफ से यहाँ पे निकल के आ चुकी है, जिसके ऑनलाइन अप्लाई यहाँ पे शुरू हो चुका है। और यहाँ पे उड़ीसा में भी डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। टोटल तेरह सौ साठ पदों पर वैकेंसी आ चुकी है। टोटल वैकेंसी भी आप सभी यहाँ पे एक बार चेकआउट कर सकते हैं। वहीं ऊपर चलते हैं, देखिए यहाँ पे स्टेट वाइज वैकेंसी आई हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेट में उड़ीसा स्टेट में आईआरबी की भर्ती निकाली गई है। बाकी स्टेट में भी जैसे छत्तीसगढ़ हो गया, यहाँ पर भी आईआरबी की भर्ती होती है, तो वो सरकार अपनी आईआरबी की भर्ती निकालेगी, ऐसा चीजें ऐसी बातें यहाँ पे कही गई थी। लेकिन यहाँ पे कुछ बदलाव को लेकर यह भी बात कही जा रही थी कि आईआरबी की भर्ती सत्तर हजार वैकेंसी आएगी, मतलब जिस भी स्टेट में आईआरबी की भर्ती होती है उन सभी स्टेट को मिलाकर टोटल यहाँ पे सत्तर हजार वैकेंसी एक साथ आएगी। लेकिन इस वैकेंसी को यहाँ पे हटा दिया गया और बोला गया कि अब यहाँ पे अपना स्टेट की वैकेंसी आईआरबी की खुद कंडक्ट करवाएगी सरकार, मतलब अपने स्टेट की वैकेंसी जो है आईआरबी, मतलब अपने अपने स्टेट की यहाँ पे आईआरबी की भर्ती होगी, ये चीज़ें बता दी गई। टोटल यहाँ पे तेरह सौ साठ पदों पर वैकेंसी निकल के आ गई है, ठीक है। अब हम ऊपर चलते हैं, यहाँ पर क्या कुछ बताया गया है वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे पहले बता देता हूँ। और सबसे पहले मैं बता दूं, इस भर्ती में सिर्फ मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल अप्लाई नहीं कर सकते। फीमेल कैंडिडेट हो जो वो, वो अप्लीकेबल नहीं होंगे इस भर्ती में, ठीक है। और चीज़ें क्या बताई गई हैं वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। एज को लेकर बहुत सारे बच्चे डाउट में रहते हैं, आपको बता दें अट्ठारह साल से लेकर तेईस साल आपकी एज यहाँ पे मांगी गई जनरल की। और एज काउंटिंग जो हो रही है वो हो रही है एक जनवरी दो हज़ार से, ठीक है, 25 से नहीं है, 2024 से आपकी एज काउंटिंग यहाँ पे हो रही है। यहाँ पे एस सी एस टी को एज में 5 साल की छूट दी गई है और यहाँ पे ओबीसी को एज में 3 साल की छूट मिल जाएगी, चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं, ठीक है। ऊपर चलते हैं और यहाँ पे सबसे बड़ा जो डाउट रहता है, पहले ही मैं बता देना चाहता हूँ उन बच्चों को जो बच्चे यहाँ पे लगातार परेशान होते हैं, क्वालिफिकेशन क्या है। देखिए यहाँ पे लिखा क्या गया है, यहाँ पे ये चीज़ें बता दी गई हैं, to be eligible to apply for the post of post the candidate must have passed high school certificate examination matriculation या 10th पास। मतलब अगर आप 10वीं पास हैं या मैट्रिकुलेशन मतलब 10वीं माना जाता है, तो अगर 10वीं पास हैं, यहाँ पे बोला गया है conducted by the board of secondary education Odisha. यहाँ पे देखिए बता दिया गया है उड़ीसा। यहाँ पे देखिए और का निशान है, और का मतलब अथवा होता है, ठीक है। एंड इक्वालिमेंट यहाँ पे बोला गया है examination conducted by any any other recognised board और काउंसलिंग। यहाँ पे क्या बताया गया है, चीज़ें बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते हैं, लेकिन अगर मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल देना चाहूँ तो यहाँ पे जो बच्चे उड़ीसा बोर्ड से ही किए होंगे 10वीं, वही बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। उड़ीसा में चीज़ें पहले ही लागू हुई थी, अब भी यही लागू हो रही है। कुछ यूट्यूबर आपको जानकारी दे रहे होंगे कि नहीं, यहाँ पे सिर्फ उड़ीसा के बच्चे ही अप्लाई नहीं कर सकते, पूरे ऑल ओवर इंडिया से आप किसी भी स्टेट से आते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा भी आपको बहुत सारे यूट्यूबर बताएंगे, लेकिन आपको उन बातों पर ध्यान न देकर आपको वो जानकारी लेना है जो आपको सही तरीके से दी जा रही है। यहाँ पर सिर्फ उड़ीसा के बच्चे ही एलिजिबल होंगे, उड़ीसा के बच्चे इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं जो उड़ीसा बोर्ड से हाई स्कूल किए होंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे क्लियर होगी। अब वो बच्चे इस वीडियो से जा सकते हैं जो बच्चे उड़ीसा के नहीं हैं, क्योंकि उनके लिए यहाँ पे जो उड़ीसा से हैं उन्हीं के लिए वीडियो रहने वाली है, क्योंकि वही बच्चे इसके लिए अप्लीकेबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर चलते हैं और भी जो जानकारी होगी वो मैं आपको वीडियो में प्रोवाइड करा देता हूँ। और यहाँ पे बताया गया है कि आपका कुछ क्राइटेरिया यहाँ पे बताया गया है, अगर आप यहाँ पे इंडिया के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं, ठीक है। अब ऊपर चलते हैं और भी जो भी जानकारी इंपॉर्टेंट होगी वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको यहाँ पे फायदा होने वाला है। देखिए यहाँ बताया गया है आप सभी का एग्जाम होने वाला सबसे पहले, और एग्जाम में आप सभी का पेपर फर्स्ट होगा, ठीक है, जो कि आप सभी का एक ही पेपर यहाँ पे होने वाला है। टोटल यहाँ पे एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ बीस मिनट के अंदर आप सभी को यहाँ पे सौ क्वेश्चन हल करने पड़ेंगे, यानी दो घंटे के अंदर आपको यहाँ पे सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, सौ नंबर कराने वाले हैं, और जीरो पॉइंट टू फाइव का आपको इस भर्ती में निगेटिव मार्किंग में देखने को मिलने वाला है। एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पे एक नंबर मिलेगा, ये चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं। सेकंड में आप सभी का यहाँ पे फिजिकल होगा, पहले एग्जाम होगा फिर आप सभी का फिजिकल होने वाला है। फिजिकल आप सभी का यहाँ पे क्वालिफाई नेचर का रहने वाला है, कोई भी नंबर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। अगर आप इसमें ड्राइवर की पोस्ट के लिए फॉर्म भरते हैं तो आप सबका यहाँ पे ड्राइविंग टेस्ट भी होने वाला है, चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। मैं अपना ये जो नोटिफिकेशन है ना, ये मैं आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर अपलोड प्रोवाइड करा दूंगा, और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, जाकर आप सभी ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। मेडिकल एग्जामिनेशन आप सभी का लास्ट में होने वाला है, चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं, आप इसको एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और एग्जाम के बारे में बताया गया है सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ नंबर का रहने वाला है, और एक सौ बीस मिनट का आप सभी का यहाँ पे एग्जाम में आपको समय मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ें आप सभी यहाँ पर चेकआउट कर लीजिएगा। फिजिकल के बारे में बताया गया, अगर आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, तो आप सभी का यहाँ पे एक सौ सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है। वेट आप सबका यहाँ पे पचपन के जी होना चाहिए। चेस्ट आप सभी का यहाँ पे उन्यासी सेंटीमीटर अपना फुला होना चाहिए। फुलाने के बाद एट्टी फोर सेंटीमीटर आपका चेस्ट यहाँ पे होना चाहिए। एस सी एस टी की बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है। पचास के जी आपका वेट होना चाहिए। छिहत्तर आप सभी का यहाँ पे बिना फुलाए चेस्ट होना चाहिए। फुलाने के बाद एट्टी वन सेंटीमीटर आपका चेस्ट यहाँ पे होना चाहिए। रनिंग के बारे में बताया गया है, अगर आप मेल हैं तो आपकी यहाँ पे रनिंग होने वाली है सोलह सौ मीटर और आप सभी को यहाँ पे छः मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा। और यहाँ पे जंप भी होने वाला है जो कि हाई जंप, जो कि लॉन्ग जंप है, चार मीटर आपका होने वाला, तीन अटेम्प्ट आपको मिलेंगे, ठीक है। हाई जंप होने वाला है वन पॉइंट थ्री एट मीटर, जो कि आप सभी को यहाँ पे तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे, ठीक है। और आप सभी के एग्जाम के बेसिस पर आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन मिलने वाला है। फिर आप सभी के यहाँ पे मेडिकल हो जाएगा। ये सिलेक्शन प्रोसेस आईआरबी में रहने वाला है। जो बच्चे पहले से ही डाउट्स में थे कि आखिर आईआरबी की भर्ती आती है तो क्या ऑल इंडिया बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। उड़ीसा में तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। उड़ीसा में जो भी आईआरबी की भर्ती उड़ीसा सरकार निकालेगी वो सिर्फ उड़ीसा के कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखा गया है कि अगर आप हाई स्कूल क्वालिफाई किए हो, अगर आप उड़ीसा बोर्ड से किए हो तो ही आप फॉर्म भर सकते हो। बाकी छत्तीसगढ़ में भी आईआरबी की भर्ती आती है। काफ़ी सारे स्टेट हैं जहां पे आईआरबी की भर्ती करवाई जाती है। हो सकता है वहां का क्वालिफिकेशन कुछ अलग हो, जैसा कि उड़ीसा में बोला गया है कि आपका जो हाई स्कूल का बोर्ड होना चाहिए वो यहाँ पे उड़ीसा बोर्ड ही होना चाहिए। हो सकता है छत्तीसगढ़ में जब भर्ती आए वो आईआरबी की तो उसमें ऐसा ना बोला जाए, उसमें बोला जाए ऑल इंडिया के बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। मतलब हर स्टेट की भर्ती आईआरबी की अलग अलग यहाँ पे करवाई जाएगी। अगर एक साथ भर्ती करवाई जाती तो सत्तर हज़ार वैकेंसी आती, सत्तर हज़ार वैकेंसी आती तो हो सकता था इसमें बदलाव किया जाता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन में। जैसे एसएससी जीडी की भर्ती होती है लगभग वैसे ही इसकी भर्ती यहाँ पे कंप्लीट की जाती है। लेकिन ऐसा ना करके बता दिया गया कि अब यहाँ पे स्टेट से पुलिस की भर्ती होती है स्टेट में, वैसे ही सरकार अपनी आईआरबी की भर्ती स्टेट वाइज यहाँ पे करवाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे डाउट्स में थे, उनके डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे, परेशान आपको नहीं होना है। उड़ीसा के जो भी बच्चे हैं वो फॉर्म भर सकते हैं। बाकी अदर स्टेट के जो भी बच्चे हैं वो यहाँ पे भी वेट करें, उनकी स्टेट की भी पुलिस की भर्ती आएगी, वो भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि यूपी में होता है, यूपी में क्या होता है, यूपी में यहाँ पे एक सिविल पुलिस की भर्ती आती है जो कि थाने पर लगाई जाती है पुलिस, ठीक है। और एक पुलिस की भर्ती आती है पीएससी के नाम से, ठीक है। अभी पीएससी की भर्ती यूपी पुलिस में नहीं आई हुई है, जो कि आने वाली है कम से कम अट्ठारह से बीस हज़ार वैकेंसी। पीएससी की भर्ती भी बटालियन में रहती है, ठीक है। जैसे आईआरबी बटालियन में रहती है वैसे पीएससी भी बटालियन में रहती है। तो अलग अलग नाम यहाँ पे स्टेट वाइज दिया गया है। तो आप भी अगर इंतजार करते हैं भर्ती की तो बहुत जल्द भर्ती आएगी और आप सबको आवेदन करने का मौका मिलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, भारत, वंदे मातरम।